Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग exercise 8b का जो फर्स्ट क्वेश्चन है ना इसे सॉल्व करेंगे। और ये एक्सरसाइज मैंने आपको बहुत पहले पढ़ा ही रखा है, लेकिन इस बार क्या हो रहा है कि जो हमारे क्वेश्चन हमने पिछले बार स्किप कर दिए थे ना, उन क्वेश्चन को मैं आपको रिपीट करा दे रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और पूरे के पूरे क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएंगे। तो देखो यहाँ पर इस वाले वीडियो में मैं आपको थ्री और फाइव वाला समझा दूंगा, और इसके अलावा अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का अगर सॉल्यूशन देखना है जो मैंने पहले बनाया है या जो मैं अभी चल करके आगे की वीडियोज़ में बनाऊँगा, तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। केवल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ all videos of chapter eight के नाम से एक लिंक दिया हुआ रहेगा, उसमें क्लिक करोगे ना तो इस चैप्टर के आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में ये थर्ड वाला और ये फिफ्थ वाला क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर साफ साफ हमसे बोला गया है कि ए की वैल्यू कितनी रखनी है हमें टू और बी इक्वल टू है हमारे थ्री, यानी ए के जगह में आपको टू लिख देना है और बी के जगह पे थ्री रख देना है। और उसके बाद जो भी हमारे पास यहाँ पर एक्सप्रेशन दिए हुए हैं उनके वैल्यू आपको फाइंड कर लेने हैं। तो आइए हम लोग ये थर्ड वाला का फाइंड करना सीखते हैं। तो देखो जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है ना, वहाँ पर हमें ए बी माइनस ए का स्क्वायर दिया हुआ है। तो सिंपल आप क्या करो, ए के जगह में टू लिखो और बी के जगह में थ्री लिखो, लेकिन बीच में देखो दोनों ये आपस में चिपके हुए हैं ना, इसका मतलब ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई में है, तो यहाँ पर बीच में मल्टीप्लाई की साइन जरूर लगाना। उसके बाद माइनस ए का स्क्वायर है तो माइनस टू का स्क्वायर हो जाएगा। इसको आप चाहो तो ब्रैकेट में लिख भी सकते हो या डायरेक्ट भी लिखोगे तो भी चलेगा। इसके बाद ये सिंपली हमारा टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, यहीं पर मैं कर लेता हूँ, और माइनस में टू का स्क्वायर है यानी कि टू मल्टीप्लाई टू, तो टू टू जा हो जाएगा हमारा फोर, सिक्स में से फोर माइनस हुआ तो आंसर आ गया टू। यही इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। देखा कितना सिंपल सा क्वेश्चन था। इसी तरीके से इसका फिफ्थ पार्ट जो है वो भी बनेगा। देखो फिफ्थ पार्ट में हमें कितना दिया हुआ है, फाइव ए का स्क्वायर माइनस में टू ए बी, ये हमारा क्वेश्चन है। तो बस जहाँ जहाँ पर ए है वहाँ वहाँ पर टू लिखो, जहाँ जहाँ पर बी है वहाँ वहाँ पर थ्री लिखो। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से बन जाएगा। फाइव के जगह पर फाइव रहने दो, ए का स्क्वायर है और देखो दोनों आपस में चिपके हुए हैं यानी कि मल्टीप्लाई में, तो मल्टीप्लाई लगा करके ए का स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर कर दो, माइनस की साइन है, फिर टू है और तीनों आपस में देखो चिपके हुए हैं टू ए और बी, तो टू मल्टीप्लाई टू हो जाएगा ए के जगह पर और बी के जगह पर थ्री हो जाएगा। चलो जल्दी से इसको मल्टीप्लाई कर लो, फाइव का फाइव ही रहने दो अभी, टू टू जो हो जाएगा फोर, माइनस इधर हमारे पास थ्री टू जो सिक्स और सिक्स टू जो हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व। तो ये कितना बन गया, फाइव फोर जो ट्वेंटी माइनस में ट्वेल्व, तो ट्वेंटी से ट्वेल्व माइनस करो तो आपका आ जाएगा एट आंसर। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जो क्वेश्चन मैंने अभी नहीं कराया ना वो मैंने पहले करा दिया है, तो अगर आप उनको अपने से खुद से सॉल्व करना चाहते हो तो कर लो, अगर नहीं होगा तो वो वीडियोस आप देख लेना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।